हेलो दोस्तों, आप सभी इस वक्त बात करेंगे यहाँ पर IRCTC के बारे में। इस स्टॉक से रिलेटेड बहुत से निवेशक के कमेंट है कि सर इस स्टॉक में यहाँ पर फ्रेश बाइंग कब करनी चाहिए, स्प्लिट के बाद में या यहाँ पर स्प्लिट से पहले? तो दोस्तों उसके आंसर आपको मिल जाएंगे। और देखिए बहुत से निवेशक ये भी पूछ रहे थे कि सर हमारे पास ऑलरेडी शेयर अवेलेबल है तो क्या हम यहाँ पर क्वांटिटी अभी बढ़ा ले जो हमें आगे जाकर बेनिफिट मिलेगा। तो जरूर दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए। इसकी जो इंटरेस्टिंग वैल्यू होती है, जैसे वैल्यूएशन की बात आती है तो वैल्यूएशन कैसे लेवल पर है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी फिलहाल स्टॉक कैसे ट्रेड कर सकता है आगे और स्टॉक में एक्टिविटी जो हो रही है दोस्तों वो भी डिस्कस करेंगे। पॉइंट टू पॉइंट पूरा वीडियो देखना दोस्तों, आपके माइंड में क्वेश्चन नहीं रहेगा इस स्टॉक में करना क्या उसके बारे में, और परफॉर्मेंस भी कैसे रखना चाहिए वो भी आपको समझ में आ जाएगा। और आपको कहूँगा दोस्तों फर्स्ट टाइम विजिट किया हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लेना। लाइक करने से दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर वीडियो आगे चले जाएगा और लोग देखकर अच्छी तरीके से बेनिफिट लेंगे दोस्तों। और मैं आपको यही कहूँगा आपका भी यहाँ पर बेनिफिट हो और सभी का दोस्तों, इसलिए थोड़ा यहाँ पर सपोर्ट कीजिए, लोगों तक तो यहाँ पर जा सके और उनको बेनिफिट मिल सके। अब देखना दोस्तों IRCTC की बात करें ना तो इस स्टॉक में आप सभी को पता है कि वैल्यू नजर आती है और वैल्यू अवेलेबल है, नो डाउट कि कोई कमी है बोलकर हम सभी जानते हैं और हमें उसका नतीजा दोस्तों देखने को मिला है। एक टाइम पर दोस्तों स्टॉक आप हिस्ट्री देखना इसकी, यहाँ पर बता रही है दोस्तों कि स्टॉक ने कैसा परफॉर्मेंस किया है। सोलह सौ रुपये के दाम पर हमने यहाँ पर डिस्कस किया था और यहाँ पर आप कहूँगा जैसे IPO आया था तब से भी बात कर रहा हूँ दोस्तों। और जो अभी फिलहाल जैसे कि सोलह सौ पर ये जो कोविड नाइन्टीन की वेव के बारे में चीज़ें चल रही थी तब यहाँ पर गिरावट अच्छी हुई थी, तब भी यहाँ पर बहुत से निवेशक ने एंट्री लेकर बहुत से बेनिफिट कमाए। अभी यहाँ पर देखिए सिचुएशन वाइज आप यहाँ पर डिसीजन लेने के लिए काबिल होना दोस्तों, क्योंकि देखिए बहुत से निवेशक के पास पैसा अवेलेबल है, बट क्या होता है कब खरीदना है और कब निकलना है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन सभी के माइंड में रहता है, क्वेश्चन आना ही चाहिए और मैं आपको उसके आंसर दे दूंगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जैसे वॉल्यूम की बात करें ना तो वॉल्यूम भी देखना आपको यहाँ पर नजर आएगा कि लोग क्या कर रहे हैं। अब देखिए पूरे दिन में दोस्तों क्वांटिटी ट्रेड कैसी हुई है देखना, सत्ताईस लाख पच्चीस हजार की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और उसमें से निवेशक ने देखना कितने दोस्तों चार लाख साठ हजार के करीब की क्वांटिटी राउंड फिगर में खरीद कर रख लिया अपने पोर्टफोलियो में। बोलते देखिए ट्रेड पूरे मार्केट में ट्रेड देखिए दोस्तों कितना हो रहा है, सत्ताईस लाख का, और खरीद कर रख रहे कितने लोग, खाली चार लाख साढ़े चार लाख के करीब। बोल तो इसमें प्रॉफिट बुकिंग का असर हमें देखने को मिला है। इस बात को याद रखना, जो लोग खरीद रहे कम और बेच रहे ज्यादा, तो यहाँ पर आपको समझ में आता होगा कि लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, प्रॉफिट बुकिंग के लिए यहाँ पर भी रेडी नजर आ रहे हैं। आइए तो बात हो गई पहली। अब दोस्तों जो यहाँ पर हम चीजें उसके ऊपर आ जाते हैं। देखिए जो लोग पूछ रहे थे कि वैल्यूएशन के बारे में, सर वैल्यूएशन कैसा है इसका, तो आप यहाँ पर खुद देखना दोस्तों, आपको नजर आएगा इसकी जो इंटरेस्टिंग वैल्यू है वो बहुत महंगी है। इंटरेस्टिंग वैल्यू बोले तो जो यहाँ पर हम कभी कोई चीज़ खरीदने को जाते हैं, एक्चुअल में समझो मैं आपको कहूँगा दस रुपये की चीज़ है और वो हमें कोई खरीदने के लिए गया और वो हमें बता रहा है कि ये बारह रुपये को देंगे, तो मैं आपको कहूँगा ये जो दो रुपये जो यहाँ पर कमाई हो रही है वो इंटरेस्टिंग वैल्यू है दोस्तों ज़्यादा बढ़कर यहाँ पर ऐसा हो रहा है। और आप यहाँ पर जब शेयर खरीद रहे हैं दोस्तों उसका एक्चुअल दस रुपये का है बट वो बारह पर मिल रहा है, तो खरीदना अभी नहीं है, ये आपके माइंड में आना चाहिए। मैं आपको जब वैल्यूएशन की बात करता हूँ ना तब आप इस बात को याद रखना। आप बोलेंगे सर कंपनी में तो ग्रोथ बहुत ज़्यादा है, ग्रोथ बिल्कुल है, बट जो आपका क्वेश्चन था उसका आंसर ये है दोस्तों कि वैल्यूएशन महंगा है, इस बात को आपके माइंड में रखना। और इसमें देखिए जैसे हम यहाँ पर जो कंपैरिजन की बात करें ना, देखिए दोस्तों मैं आपको जो चीज़ है वही बता रहा हूँ। कंपनी की जो अभी अर्निंग है ना वो फिलहाल उसकी जो ये परफॉर्मेंस है तेजी वाला उसको मैच नहीं कर रही है, अभी भी मैच कर रही नहीं है। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि देखिए अभी भी जो एक्चुअल IRCTC का जो बिजनेस है वो पटरी पर आना बाकी है, इस बात को आपके माइंड में रखना चाहिए आपने। और आप सभी जानते हैं कि पूरी तरीके से जो ट्रेन का बिजनेस है और भी इतना फ्रीली यहाँ पर चल नहीं रहा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको नजर भी आएगा जो इसका यहाँ पर पी रेशियो की बात होती है, देखना आपको नजर आएगा कितना है पी रेशियो 230 के करीब का। और इसका सेक्टर देखिए 15 से माइनस, बोलते तो इस सेक्टर से खुद ज़्यादा ही परफॉर्म कर रहा है, ये बात को आप माइंड में रखिए। और इसमें देखिए 60% दोस्तों एनालिसिस कहते हैं बाइंग के बारे में, और ये बाइंग इसलिए दोस्तों कि लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर के लिए, ऐसा नहीं कि पोजीशन बना रहे उनके लिए बिल्कुल नहीं है। अभी ये देखिए अपडेट के बारे में बताना चाहूंगा, IRCTC stock upward journey factor in optimise advocate advocately यहाँ पर बात हो रही है दोस्तों की खास कर कर जो इसके परफॉर्मेंस है उसके बारे में। अभी देखिए जो आपके माइंड में आता होगा वैल्यूएशन के बारे में ना, उस पर ही मैं ज़्यादातर बात कर रहा हूँ। खास कर कर यहाँ पर हम जैसे दोस्तों जो एनालिसिस की बात कर देखिए I D B I capital market security limited की तरफ से शेयर बोल तो बताया गया है कि उनकी तरफ से will IRCTC valuation aren't cheap, बोल तो दोस्तों चीप वैल्यूएशन पर स्टॉक नहीं है, इस बात को याद रखना। और यहाँ पर हम हायर वैल्यू और दोस्तों यहाँ पर जो आपको कहूँगा आप सभी को पता है जो स्प्लिट के बारे में न्यूज़ है उससे थोड़ा ज़्यादा ही स्टॉक दौड़ते नजर आया है। मैं आपको ये बात भी कहूँगा कि दोस्तों ये स्टॉक परफॉर्म करने की एबिलिटी रखता है, बट आप क्या करना जो एंट्री लेने की सोच रहे वो यहाँ पर दोस्तों बाद में ले सकते हैं। खास कर कर आपके पास पहले से क्वांटिटी तो आप रहने देना, यहाँ पर आपको कहूँगा आप यहाँ पर जो खरीदने की कोशिश कर रहे हैं उनके लिए दोस्तों यहाँ पर अपॉर्चुनिटी बिल्कुल है, जो लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना चाहेंगे उनके लिए कह रहा हूँ। बार बार लॉन्ग टर्म का वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि देखिए खतरे भी दोस्तों अवेलेबल है, ऐसा नहीं कि सभी चीज़ें हमारे फेवर में बोलकर। ये देखिए 2020 के बाद क्वार्टर थ्री के रिजल्ट तब के दोस्तों, और अभी देखिए कहाँ पर है कंपनी का प्रॉफिट। ये ये जो डिफरेंट है दोस्तों, ये मैं आपको कह रहा हूँ, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है और कंपनी के जो कमाई में डिफरेंट है वो अभी तक पूरा तरीके से यहाँ पर हमें रिकवर होते हुए नजर नहीं आया है। और बिजनेस में मेजर दोस्तों आपको कहूँगा जो खतरे की बात है सेकंड वेव के बारे में दोस्तों, सेकंड वेव के बारे में और भी क्लैरिटी आप सभी जानते हैं नहीं है। और आपको कहूँगा दोस्तों यहाँ पर आप इस बात को भी कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए कि जो प्राइवेट प्लेयर की जो बात होती है ना, तो उससे क्या होता है बिजनेस में का जो मार्जिन है या कंपनी की जो कमाई है उस पर भी इम्पैक्ट होता है। बट ज़्यादा से ज़्यादा जो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट रहेंगे ना प्राइवेट के बारे में जो दोस्तों जो IRCTC को मिले ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस बात को भी आप यहाँ पर याद रखना, खास कर कर कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए बहुत लोग यहाँ पर ऐसे ही ब्लाइंडली निवेश कर देते हैं किसी भी स्टॉक में। बट मैं आपको कहता हूँ कि आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के इन्वेस्ट करते हो ना तो आपके लिए भला ही है, आप यहाँ पर बहुत ज़्यादा पैसे कमाएंगे। बट आप शॉर्ट टर्म का सोचते हैं आज खरीदेंगे कल बेचेंगे, तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर आप जो ब्रोकर का फ़ायदा कर रहे चाह रहे हैं ना वो आप यहाँ पर कम कीजिए और लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर आप परफॉर्मेंस रखिए, खास कर कर ऐसे अच्छे स्टॉक के बारे में। Thank you so much. I hope मुझे लगता है आपके जो, जो डाउट है ना वो क्लियर हो चुके होंगे। Thank you.